जय हो धरती मैया, मेरे घर आंगन में सुख शांति बनाए रखना भगवान।
ये है पचास बरस की बूढ़ी Godavari Devi, जो प्रतिदिन सूरज की चढ़ती पहली किरण के साथ जाग जाती हैं और सबसे पहले धरती माँ और अपने आंगन में लगे तुलसी को प्रणाम करती हैं।
हे भगवान, आंगन कितना गंदा पड़ा हुआ है, पता नहीं बहुओं को कितने दिन आंगन लीपे पोते हो गए। कोई नहीं, आज वैसे भी इतवार का दिन है, मैं ही घर द्वार बाहर लीप लेती हूँ।
फिर Godavari जल्दी से पूरे घर में झाड़ू लगाकर मिट्टी से आंगन लीपने लगती है। तभी दही बेचने वाली पड़ोसन Vimala रुक जाती है।
क्या बात है Godavari बहन, इतनी उम्र में भी बड़ी फुर्ती है तुम्हारे शरीर में तो। वैसे तुम क्यों घर के काम कर रही हो? तुम्हारी तीनों सरकारी बहुएं कहाँ हैं? अभी तक सो कर उठी नहीं क्या?
हाँ, आज रविवार का दिन है ना, तो तीनों बहुओं की छुट्टी है, तो थोड़ा देर से उठती हैं, तो मैंने सोचा खुद ही थोड़ी सफाई करके शरीर भी तंदुरुस्त रहेगा।
वैसे तुम्हारी तीनों बहुएं तो सरकारी नौकरी वाली हैं, तो थोड़ा बहुत खड़का तो होता ही होगा।
बिल्कुल नहीं Vimala बहन, मेरी तीनों बहुएं बहुत समझदार हैं, एक दूसरे के साथ बहुत ही प्यार से रहती हैं।
ये सुनकर पड़ोसन Vimala चली जाती है और सास घर में आती है, जहां तीनों बहुएं दीपा, योगिता, मालिनी के बीच बहस छिड़ी हुई थी।
अरे अजीब जबरदस्ती है, मैंने एक बार मना कर दिया ना, मैं अपना पनीर नहीं दूंगी, मतलब नहीं दूंगी। आहा, ऐसे कैसे अकेले अकेले तुम्हारा पनीर? देखो मालिनी, ये तुम्हारा स्कूल नहीं और ना ही ये तुम यहाँ की मास्टरनी हो। मुझे अपने लिए पनीर के पकौड़े बनाने हैं, आधा पनीर मुझको भी दो। वाह क्या बढ़िया, तुम दोनों ने अकेले अकेले बंटवारा भी कर लिया। मैं कहाँ गई तेल लेने? ना तो इस पनीर के पकौड़े बनेंगे और ना ही पुलाव। ज्यादा तला भुना खाना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। लाओ सारी पनीर मुझको दो, मैं इसकी बढ़िया सी कढ़ाई पनीर बनाऊंगी, फिर रोटी के साथ लपेट कर खाएंगे। क्यों, क्या कहती हो? दीपा, तुम ना अपनी डॉक्टरगिरी अपने सरकारी अस्पताल में छोड़कर आया करो, यहाँ मत झाड़ा करो। और तुम जब से मतलब में अपनी वकालत झाड़ती हो उसका क्या हो? देखो, मैं तुम दोनों से लड़कर अपना अच्छा खासा संडे खराब नहीं करना चाहती। लाओ पनीर मुझको दो। ऐसे कैसे? हाँ, इसमें मेरा भी हिस्सा है, मैं भी घर में बराबर पैसे देती हूँ, इसलिए इस पनीर पर मेरा भी हक है।
देखते देखते तीनों सरकारी बहुएं जरा से पनीर के पीछे कुत्ते बिल्लियों की तरह छीना झपटी पर उतारू हो जाती हैं और पनीर जमीन पर गिर जाता है।
लो, फेल हो गया रायता, अब खा लो दोनों कढ़ाई पनीर और पुलाव।
तीनों की लड़ाइयां देखकर Godavari Devi के गुस्से का ठिकाना नहीं था और वो तीनों को सुनाती है।
अरे तुम तीनों बहू का कोई सा भी दिन बिना चिकचिकबाजी के शुरू क्यों नहीं होता है? कम से कम रविवार के दिन को तो छोड़ देती। अरे तुम तीनों का झगड़ा देखकर कौन कहेगा कि तुम पढ़ी लिखी सरकारी बहू हो। एक पनीर नहीं हुआ कि पंचायत लगा दी। कोई भी दिन तुम्हारी शांति के साथ शुरू नहीं होता। अब चाय पानी बनाओगी कि नहीं?
तीनों बहुएं घमंड से मुंह फुलाकर बैठ जाती हैं, जिसके चलते बेचारी सास खुद ही सबके लिए चूल्हे के धुएं में खाना बनाती है और जिसमें वो खांसी से बेहद परेशान हो जाती है।
हे भगवान, आज तो चूल्हा ज़्यादा ही धुआँ दे रहा है।
अपनी माँ को परेशान देखकर तीनों के पति अपनी पत्नियों से बोलते हैं, योगिता, तुमको पता है, डॉक्टर साहब ने माँ को चूल्हे के धुएँ के आगे रहने का सख्त मना किया है। जाओ जाकर रोटी बना लो।
क्यों? मैं क्यों बनाऊं दो किलो आटे की रोटी अकेले? ये दोनों बैठकर मोटी होंगी क्या? हर एक संडे की छुट्टी मिलती है मुझको कोर्ट से।
मालिनी जाओ, तुम जाकर माँ के साथ रोटी बनवा दो।
ना बाबा ना, दो किलो आटे की रोटी बनाकर मेरे हाथ दुख जाते हैं। एक तो पूरी छह दिन स्कूल में बच्चों को पढ़ाकर मुँह दुख जाता है, एक दिन मिला है कम से कम, आज के दिन तो रेस्ट करने दो।
इस तरह तीनों बहू में से कोई भी नहीं जाती। लगभग दो तीन घंटे के बाद सास रोटी और सब्ज़ी बनाकर तैयार कर देती है।
खाना बना दिया है मैंने, अब परोस कर नहीं दूँगी। तुम खुद भी खा लो और अपने पतियों को भी खिला दो।
तीनों बहुएँ अपनी अपनी थाली में भर भर कर खाना डाल लेती हैं और डॉक्टर बहू दीपा अपनी थाली में दो जनों से ज़्यादा फिजूल खाना भर लेती है।
मैंने तो खा लिया अपना खाना, अब तुम दोनों अपना देखो।
अब बची हुई दोनों बहू मालिनी योगिता में से एक की रोटी कम रह जाती है तो एक को सब्ज़ी पूरी नहीं मिलती, इसलिए दोनों में झगड़ा शुरू हो जाता है।
देखो तुमने अपने में सब्ज़ी भर ली है, थोड़ी मुझको दो। खबरदार जो मेरी कटोरी की सब्ज़ी को हाथ भी लगाए तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। क्यों, क्या करोगे? मुझ पर केस करोगी क्या वकील साहिबा? देखो मालिनी, मुझको पिंच मत करो, मैं तुम्हारे स्कूल में पढ़ने वाली छोटी बच्ची नहीं हूँ, हटो।
दोनों की खटपट से परेशान होकर उनके पति माथा पीट लेते हैं, तब सास गुस्से से बौखला कर बेलन उठा लेती है।
अरे अब कौन से कीड़े ने काट खाया तुम दोनों को? बैल बुद्धि के जैसे लड़ क्यों रही हो?
माँ जी, मुझे सब्ज़ी नहीं मिली, आखिर मैं अपनी सरकारी कमाई देती हूँ तो सब्ज़ी पूरी खाऊँगी ना। अरे तो क्या मैं मुफ़्त में खाती हूँ? पैसे देती हूँ और मुझको क्या मिला? ये पापड़ जैसी पतली सी चार रोटी। माँ जी, इससे बेहतर होगा कि आप हम तीनों बहू का चूल्हा अलग कर दीजिए। मुझे कमाते हुए भी ये चिकचिकबाजी नहीं चाहिए।
अपनी शिक्षक बहू के मुँह से अलग अलग चूल्हा चौका करने की बात गरीब सास के दिल पर लगी तो उसने कहा,
जब तुम तीनों ने चूल्हा चौका अलग करने की ठान ली है तो फिर तुम्हारे मन का होगा।
लेकिन उस रात बूढ़ी Godavari सो भी नहीं पाई। तीन तीन सरकारी नौकरी वाली बहुओं वाले घर में भी आज खुशियाँ नहीं थी, लेकिन एक वक्त में उन्होंने भीषण गरीबी और बुरा वक्त देखा था। कुछ साल पहले, जहाँ Godavari Devi अपने तीनों बेटे की शादी गरीब घर परिवार की बेटियों मालिनी, योगिता, दीपा से करवाकर उन्हें बहू बनाकर लाती है, लेकिन तीनों आगे पढ़ने की अधूरी इच्छा के साथ ब्याह कर आई थी। Godavari के पास पुरखों का बनाया हुआ छत वाला मकान और उसके अलावा पुरखों का छोड़ गई ज़मीन भी थी, जिस पर वो खेती बाड़ी करती थी। कुल मिलाकर Godavari अपने बेटों के साथ चैन की रोटी खा रही थी।
आ जाओ मेरे घर की लक्ष्मी, मैं तुम्हारा स्वागत करवाती हूँ। इसे अपना ही घर समझो और मुझको अपनी माँ।
ये सुनकर तीनों के मन का दुख उनकी आँखों में उतर आया।
क्या हुआ बहू, तुम रो क्यों रही हो?
माँ जी, हम तीनों शादी नहीं करना चाहती थी, हम सरकारी नौकरी हासिल करना चाहती थी, लेकिन हमारी मर्ज़ी के खिलाफ हमारी शादी हो गई।
ये सुनकर सास के मन में ममता जाग गई और Godavari ने अपनी तीनों बहुओं को आगे पढ़ाने की ठान ली, जिसके खातिर उसने अपना तमाम खेत बेच दिया और उन्हें दाखिला करवाया।
बहू, तुम तीनों को सरकारी नौकरी हासिल करनी है, इसलिए अब से तुम घर का कोई काम धाम नहीं करोगी, बल्कि मन लगाकर पढ़ोगी।
ये सुनकर तीनों की पलकें भीग गईं।
माँ जी, हमको तो आपके पाँव धो धो कर पीना चाहिए। आप जैसी सास भगवान हर बहू को दे।
अब तीनों बहुएँ रात दिन केवल पढ़ती रहती, जबकि खेत बिक जाने के बाद Godavari मजबूर होकर लोगों के घर बार में बर्तन मांज कर घर का खर्चा चलाती है, क्योंकि उन दिनों उसके बेटे बेरोजगार थे और एक टाइम का चूल्हा जलने के लिए कोसों दूर से लकड़ी काट कर लाती और थोड़े पैसे बचाने के लिए भी खुद से चक्की पीसती। सालों संघर्ष के बाद बहुओं की सरकारी नौकरी हो जाती है, लेकिन कहते हैं ना, जब बड़ा पद मिल जाता है तो घमंड भी अपने साथ में ले आता है। आज वही तीनों बहुएँ उनके बलिदानों को भूल बैठी हैं। Godavari रात भर रो रो कर बिछौना भिगो लेती है, लेकिन अपना दुख नहीं बतलाती। अगली सुबह तीनों अपनी अपनी वर्दी में तैयार होकर आती हैं।
माँ जी, मैं कोर्ट जा रही हूँ और उधर से उधर ही मैं और मेरे पति अपनी सरकारी क्वार्टर चले जाएँगे। हाँ तो धौस किसको झाड़ रही हो? माँ जी, मुझको भी घर मिला हुआ है, मैं भी वहीं चली जाऊँगी। वैसे भी अब हमारी पोस्ट इतनी ऊँची है, अच्छा थोड़ी लगता है ये छत वाले मकान के नीचे रहना। आप बता दीजिए आप किसके साथ रहेंगी?
बहुओं की बातों से Godavari को गंभीर ठेस पहुँचती है और वो आँसू भरकर कहती है,
मैं अपने इसी घर में रहूँगी।
ठीक है फिर हम आपको हर महीने पैसे भिजवा दिया करेंगे।
बस बहू बस, तुम तीनों को तुम्हारी सरकारी नौकरी और पैसे मुबारक हो। मुझको तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए, मैं बढ़िया खुद कमा कर खा लूँगी। तुम सब जाओ, बस जाओ।
Godavari फूट फूट कर रो पड़ी। अपनी माँ के आँसू तीनों बेटे देख नहीं पाई। माँ, मत रो। माँ, तुम तीनों को सरकारी नौकरी का फितूर चढ़ गया, घमंड आ गया है। अगर आज हमारी माँ ने वो दुख न उठाए होते तो यह गुरूर नहीं देखती। तुम सब चली जाओ यहाँ से, हमको तुम्हारे साथ नहीं जाना, हम अपनी माँ के साथ यहीं रहेंगे। यह सुनकर तीनों सरकारी नौकरी वाली बहू का घमंड टूट कर चूर चूर हो जाता है और वो अपनी सास के कदमों में गिर जाती हैं।
माँ जी, हमको माफ कर दीजिए, हमने अपने स्वार्थ में आकर आपका मन दुखाया। हम बिल्कुल अच्छी बहू नहीं है। हाँ माँ जी, हमको बहू होने के नाते परिवार जोड़ कर रखना था, मगर हम लड़ती रही, मगर अब कभी नहीं लड़ेंगे झगड़ेंगे। एक मौका दे दीजिए।
यह सुनकर Godavari को तसल्ली आ गई। तीनों बहुएँ अपनी गरीब सास के साथ उसी छत वाले मकान में रहीं। Godavari का परिवार तिनकों की तरह बिखरने से बच गया। दर्शकों, परिवार ही वो आधार है जिसे घर बनता है और बूढ़े माँ बाप इसकी जड़ हैं, उनका आदर करें।